तो हेलो एवरीवन, पहले तो मैं कह रहा हूँ वीडियो को अभी के अभी लाइक कर दो। पता है क्यों? क्योंकि ये रिकॉर्डिंग मैं चौथी बार कर रहा हूँ। इससे पहले एक बार स्लाइड में दिक्कत थी, फिर दूसरी बार मैं माइक लगाना भूल गया, तीसरी बार फिर स्लाइड में दिक्कत थी और अभी रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ। तो अभी के अभी भाई यार तुम कर दो लाइक, बहुत दिमाग ख़राब हो गया मेरा। लाइक करो, लाइक अभी के अभी, फिर शुरू करता हूँ। तो देखो यार g20 का LECTURETTE है इन दिनों, तुम्हें पता है यार g20 बहुत एकदम गर्मा गर्म मामले पे है, तो बहुत तुम एक्सपेक्ट कर सकते हो कि इंटरव्यू में क्वेश्चन पूछा जा सकता है, LECTURETTE में पूछा जा सकता है, और हो सकता है तुम्हारी किस्मत अच्छी रही तो g20 का यूज़ जो है इन पॉइंट्स का जो मैं बताऊंगा उसका अपनी तुम जीडी में कर लो। तो इंट्रोडक्शन पे आते हैं यार। तो G20 was formed in 1999, ठीक है। और ये जो फॉर्म हुआ था, जब हुआ था जब 1990s में जो क्राइसिस आए थे ना, जिन्होंने मेजरली ईस्ट एशिया और साउथ ईस्ट एशिया को हिट किया था, उस टाइम पे g20 की फॉर्मेशन हुई। तो इसका जब ऐसे टाइम पे आया जब पैसे की तंगी थी, तो मेन एम क्या होगा, उसको सुधारना। तो its main aim is to secure global financial stability by involving middle income countries. तो मेन इसका ऑब्जेक्टिव यही है कि ग्लोबल फाइनेंशियल स्टेबिलिटी को इंप्रूव करना और इन्वॉल्व करके middle income countries. Middle income countries कौन? जैसे कि कुछ कंट्रीज होती है जिनकी इनकम बहुत हाई है, जैसे अपना यूएसए, चाइना, कुछ जैसे जिनकी बहुत कम होती है जैसे भूटान। पर कुछ मिडल इनकम कंट्रीज हैं जिनकी बराबर ना बहुत ज़्यादा है ना बहुत कम है, जैसे अपना इंडोनेशिया, इंडिया, ब्राज़ील, बहुत सारी हैं, उन्हें इंक्लूड करना। अब g20 इतनी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन है तो ये मेजरली कॉन्स्टिट्यूट क्या करती है? तो ये 60% world's population, eighty percent glo-, eighty percent global G D P and 75% global trade को टोटल कॉन्स्टिट्यूट करती है। इसके मेंबर कंट्रीज तुम सामने देख सकते हो, अर्जेंटीना से लेके यूरोपियन यूनियन तक है, और स्पेन को एक परमानेंट गेस्ट के तौर पे इनवाइट किया गया है। मोर ओवर एक तुम्हें बहुत बड़ी बात बतानी है कि अभी g20 नहीं रहा, अभी बन चुका है जी ट्वेंटी वन। क्यों? क्योंकि अब सा-, अफ्रीकन यूनियन भी इसमें इन्वॉल्व हो चुकी है, तो अब एक और जब ऐड हो गया अफ्रीकन यूनियन तो क्या है, अब वो g20 बन जाएगा, क्योंकि 20 थोड़ी, अब 21 हो गया ना टोटल मेंबर। अभी इतना न्यूज़ में क्यों है? क्योंकि लास्ट ईयर यार मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स ने अनाउंस किया था कि इंडिया g20 की presidency होस्ट करेगा और जो समिट होगा न्यू दिल्ली में होगा नाइन टेन सितंबर के अराउंड, और जो कि अभी चल रहा है और आज ख़त्म भी हो जाएगा जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। तो ये जो seventeen G twenty heads of state and government summit हुआ था इंडोनेशिया में नवंबर 22 में, वहाँ पे इंडिया को Presidency दी गई थी और इंडिया के पास ही Presidency 2022 के, अ, सॉरी, 2023 दिसंबर तक रहने वाली है। और हर कंट्री को एक साल की Presidency मिलती है, ये चीज़ आगे भी पता चलेगी तुम्हें। की priorities, तो मेन priorities क्या है, हर ऑर्गेनाइजेशन कुछ priorities रहती है ना। तो फर्स्ट है इसकी inclusive, equitable and sustainable growth और एक विमेंस एम्पावरमेंट। तो मेन प्रायोरिटी यही है सस्टेनेबल ग्रोथ वाली, कि रिसोर्सेज को इस वे में यूटिलाइज करना कि हमारा भी काम चल जाए और वो फ्यूचर के लिए भी बच जाए, उसे ही कहते हैं सस्टेनेबल ग्रोथ। अगला है digital public infrastructure and tech enabled development in areas ranging from health, agriculture and education to commerce.
अब जैसे जैसे टेक्नोलॉजी बढ़ रही है तो उसके फ़ायदे भी बढ़ रहे हैं तो हमें ज़्यादा से ज़्यादा उसका फ़ायदा उठाने की कोशिश करनी है, ऐसा जी ट्वेंटी कंट्रीज़ का मानना है। इसलिए ये इस पर भी एम करते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करें और जो टेक्नोलॉजी है वो ज़्यादा से ज़्यादा हेल्थ, एग्रीकल्चर, एजुकेशन से लेकर कॉमर्स हर जगह यूटिलाइज हो ताकि टाइम बचे और लोगों को सहूलियत हो। जो थर्ड नंबर पे आती हैं वो काफ़ी सारी प्रायोरिटीज़ हैं, जैसे disaster risk reduction, green hydrogen, इसके रिलेटेड एक मीटिंग हुई थी कुछ टाइम पहले, और कल्चर टूरिज्म, इस सबको प्रमोट करना। बाकी आप पढ़ सकते हो, काफ़ी सारे हैं। अगले पे बात है Presidency पे। तो Presidency जो होती है G20 की, मैंने पहले भी बोला कि हर कंट्री के पास एक साल के लिए आती है और ये हर साल चेंज होती है। और जो कंट्रीज़ Presidency होल्ड करती हैं करंट में और जो पिछली साल की ये होती हैं और जो अगली साल करेंगे, उन तीनों को साथ में ट्रॉइका बोला जाता है। जैसे कि अपना जो ट्रॉइका है वो अभी करंट में जो है वो है इंडोनेशिया, इंडिया एंड ब्राज़ील। यानी ये कंट्रीज़ जो हैं ये पिछली साल एक ने Presidency होल्ड की थी वो इंडोनेशिया, करंट में जो कर रही है इंडिया, और नेक्स्ट ईयर जो करेगी ब्राज़ील। तो टोटल क्या बना, ट्रॉइका। ट्राई का मतलब क्या होता है, तीन ही तो होता है, तो एक पिछली साल का, एक अगली साल का और एक जो करंट में है। तो G20 के पास कोई परमानेंट सेक्रेटेरिएट नहीं है अनलाइक अदर मेजर ऑर्गेनाइजेशंस। और ये जो एजेंडा होता है ना, ये कोऑर्डिनेट करने, ये जो कोऑर्डिनेशन होता है ये रिप्रेजेंटेटिव करते हैं G20 कंट्रीज़ का और उन्हें शेरपास कहा जाता है। और ये काम करते हैं फाइनेंस मिनिस्टर और गवर्नर्स के साथ सेंट्रल बैंक्स के जो होते हैं उनके। जो मेनली इस ये जो ऑर्गेनाइजेशन है इसका मेन रोल रहा था जब ग्लोबल इकोनॉमिक क्राइसिस से गुजर रहा था वर्ल्ड, तो इसको एक अच्छी डायरेक्शन देने का। और 1999 से 2008 तक जो ये समिट्स होते थे इनमें सेंट्रल बैंक के गवर्नर्स, जैसे अपना आरबीआई है सेंट्रल बैंक, तो उसके जो गवर्नर हैं वो और फाइनेंस मिनिस्टर्स पार्ट लेते थे। अच्छा हाँ, ये बताओ इंडिया में अभी करंट में आरबीआई के गवर्नर कौन है, कमेंट्स में बताओ। और 1999 से लेकर 2008 तक, तो 2008 के बाद क्या हुआ कि जो हेड ऑफ स्टेट्स थे वो समिट अटेंड करने लगे। जैसे अभी करंट में जो समिट हो रहा है ये eighteenth head of state summit है। आप लोग अपने सामने देख सकते हैं G20 कंट्रीज जो हैं वो कौन-कौन सी हैं, उनका पूरा मैप देख सकते हैं। और अभी यहाँ पे अफ्रीकन यूनियन भी ऐड हो चुका है, तो यहाँ से आपको काफ़ी सारी कंट्रीज देखने को मिलेंगी जो अफ्रीकन कॉन्टिनेंट है उससे। अब जो अगला मैप आएगा उसमें मैंने ट्रॉइका वर्ड पहले भी एक्सप्लेन कर दिया क्या होता है, उसको आपको समझा भी दिया। और ये इस बार के ट्रॉइका में कुछ खास बात है, आप देख सकते हैं हमारे सामने ब्राज़ील है, इंडोनेशिया है और इंडिया है। तो कुछ तो खास बात है इसमें। और वो क्या चीज़ है, वो ये है कि ये तीनों ही मेजर डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं, मतलब वर्ल्ड की सबसे तेज़ ग्रोथ करने वाली कंट्रीज़ हैं। और इस बार का ट्रॉइका यही बना रहे हैं और ये पहली बार है कि ऐसी इमर्जिंग इकोनॉमिक पावर्स हैं जो ट्रॉइका बना रही है। आगे बात करें प्रिपरेशन की, तो बहुत सारी प्रिपरेशन की गई है G20 से पहले। तो अपने G20 summit के लिए आपको पता होगा एक नटराज स्टैचू भी अनवील किया गया है जो कि नियरली 108 फीट का है और इसे वर्ल्ड का, वर्ल्ड का टॉलेस्ट स्टैचू भी माना जा रहा है नटराज का।
इसके बारे में मैंने और डिटेल दी है अपने पिछले जो करंट अफेयर्स का फर्स्ट वीडियो था उसमें आप लोग जाके चेक कर सकते हैं, काफ़ी सारे उसमें आपको इससे रिलेटेड इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। और ऊपर ये जो आई बटन है उस पर आप क्लिक कर सकते हैं, नहीं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में भी है। बात करें कि कितना बजट अलॉट हुआ है तो करीबन वन थाउजेंड करोड़ का बजट अलॉट हुआ है जी ट्वेंटी इवेंट्स के लिए। और जो सिक्योरिटी है जो गवर्नमेंट ने डिप्लॉय किया वो करीबन one lakh thirty thousand security personnels की है, जिनमें एट्टी थाउजेंड जो पुलिस ऑफिसर्स हैं वो दिल्ली पुलिस से हैं, और बाकी जो दूसरे स्टेट जो एन सी आर के और स्टेट्स आते हैं या जो हमारी सिक्योरिटी के लिए अलग-अलग सेंट्रल पुलिस फोर्सेज हैं उन सब का यूज़ किया जा रहा है। तो ये टोटल मिलके वन लाख थर्टी थाउजेंड है। और जी ट्वेंटी की आगे यार बात करें तो ये बहुत इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन होने वाली है आगे टाइम पे, क्योंकि इसमें बहुत सारी कंट्रीज़ हैं मेंबर्स, और इसीलिए वर्ल्ड के जो मेजर इश्यूज़ हैं उसको सॉल्व करने में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकती है। मोर ओवर मेरे हिसाब से जी ट्वेंटी जो है वो यूनाइटेड नेशंस में भी रिफॉर्म लाने में काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाला है, क्योंकि यार तुम लोगों को पता है रशिया यूक्रेन वॉर जब हुआ तो यूनाइटेड नेशंस का ऐसा कोई रोल दिखा नहीं जिससे हमें पता चला कि यूनाइटेड नेशन एक्चुअली में कितना वीक है। बस नाम अच्छा है यूनाइटेड नेशंस, लेकिन नेशंस बिल्कुल भी यूनाइटेड नहीं है, सब अपनी दिशा में भागते हैं। हमने वीटोज देखे, रशिया परमानेंट मेंबर है तो हाँ कह सकते हैं थोड़ी बहुत दिक्कत तो यूनाइटेड नेशंस को भी आएगी, पर एक हद तक तो यार सॉल्व हो जाना चाहिए था इशू। और यूनाइटेड नेशन ने इतनी तगड़ी इन्वॉल्वमेंट भी नहीं दिखाई जितनी जिस हद तक उन्हें दिखानी चाहिए थी, अपनी पीस कीपिंग फोर्सेज का यूज़ या जो भी चीज़ें थी उन सबका यूज़ करना चाहिए था, है ना। तो बाकी जी ट्वेंटी से रिलेटेड आपको सारी इन्फॉर्मेशन मैंने दे दी है जो मेन मेन इंपॉर्टेंट है। और वीडियो बढ़िया लगी हो तो यार लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, रिकमेंड होना है तो। बाकी मैं एक चीज़ और बता दूं आप लोगों को कि हम रिकमेंडेड कैंडिडेट जो कि टेन प्लस रिकमेंडेड कैंडिडेट्स की टीम है उसने ये इनिशिएटिव शुरू किया है फ्री SSB कोर्स, जिसकी प्लेलिस्ट आप डिस्क्रिप्शन में भी देख सकते हैं और आपको जो चैनल की प्लेलिस्ट्स हैं उसमें भी मिल जाएगी प्लेलिस्ट जो क्लासेस की हैं। बट अगर आपको लाइव क्लासेस अटेंड करनी है तो आप व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में, या टेलीग्राम चैनल। बाकी हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो करो, हम डेली न्यूज़ डालते हैं। जैसे यूट्यूब चैनल पे तो वीकली न्यूज़ आती है, पर इंस्टा पे हम डेली न्यूज़ डालते हैं, डेली वोकैब डालते हैं और भी काफ़ी सारे हॉट टॉपिक्स वगैरह डालते रहते हैं, तो फॉलो कर लो। बाकी वीडियो को लाइक कर देना यार, क्योंकि रिकॉर्डिंग ये चौथी बार की है, बहुत <laughs> दिमाग ख़राब हो जाता है यार, तुम समझ सकते हो। बाकी okay, have a good day, good night, whatever ahead. जय हिंद।